नमस्कार दोस्तों, मैं राजर्षण स्वागत करता हूं आप सभी का आपके channel exam favour IQ GK में। आज के इस वीडियो में मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक भारतीय रुपया के बारे में जानकारी लेंगे और इससे संबंधित एमसीक्यू प्रश्नों को कवर करेंगे। इस वीडियो में लिए गए सारे प्रश्न इम्पोर्टेंट एवं सिलेक्टेड हैं, जो आपके किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यूजफुल एवं सहायक होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के पहले प्रश्न से। How many language are there in Indian currency? भारतीय Currency नोट पर कितनी भाषाएं होती हैं? राइट आंसर है ऑप्शन डी सत्रह। भारतीय Currency नोट पर सत्रह भाषाएं अंकित होती हैं। यहाँ पर पंद्रह भाषाएं दी हुई हैं, असमीज, बंगाली, गुजरात, कन्नड़ा वगैरह करके, और साथ में हिंदी और इंग्लिश दिया हुआ होता है। अगला प्रश्न है, भारतीय मुद्रा के लिए प्रतीक चिन्ह कब चुना गया था? राइट आंसर है ऑप्शन बी 2010। भारतीय मुद्रा के लिए प्रतीक चिन्ह 2010 में इस चिन्ह को सिलेक्टेड किया गया था। अगला प्रश्न है, Who design the logo for the Indian currency? भारतीय मुद्रा के लिए प्रतीक चिन्ह का डिजाइन किसने तैयार किया था? राइट आंसर है option C doctor Uday Kumar. Doctor Uday Kumar ने भारतीय लोगों को डिजाइन किया था। अगला प्रश्न है, What is the ISO code of Indian rupees? भारतीय रुपये का आईएसओ कोड क्या है? राइट आंसर है option A INR. INR भारतीय रुपये का आईएसओ कोड है। अगला प्रश्न है, भारत में मुद्रा आपूर्ति किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? राइट आंसर है ऑप्शन डी भारतीय reserve bank. Reserve bank of India के द्वारा भारत में मुद्रा की आपूर्ति, मनी सप्लाई कंट्रोल किया जाता है। अगला प्रश्न है, Who has the absolute right to issue paper note currency in India? Bharat में कागजी नोट मुद्रा जारी करने का पूर्ण अधिकार किसके पास है? राइट आंसर है option B Reserve Bank of India. Reserve Bank of India के अधीन भारत में कागजी नोट मुद्रा जारी करने का पूर्ण अधिकार प्राप्त है। अगला प्रश्न है, Who issues one rupees note? एक रुपए के नोट को कौन जारी करता है? राइट आंसर है ऑप्शन सी वित्त मंत्रालय, फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा एक रुपए का नोट जारी किया जाता है। यहाँ नोट की बात हो रही है, ना कि कॉइन की। अगला प्रश्न है, एक रुपए के नोट पर किसका हस्ताक्षर रहता है? राइट आंसर है ऑप्शन सी वित्त सचिव, फाइनेंस सेक्रेटरी का हस्ताक्षर रहता है एक रुपए के नोट के ऊपर।
अगला प्रश्न है, Who is authorised to issue coin in India? Bharat में सिक्के जारी करने के लिए कौन अधिकृत है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, वित्त मंत्रालय। फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा इंडिया में सिक्के यानी कि कॉइन्स जारी किए जाते हैं। अगला प्रश्न है, 2000 रुपये के नए नोट पर पीछे की तरफ किसकी आकृति छपी हुई है? राइट आंसर है ऑप्शन सी, मंगलयान। 2000 के नए नोट के पीछे मंगलयान दर्शाया गया है, क्योंकि इंडिया ने 2014 में सफलतापूर्वक मंगलयान को तय किया था। अगला प्रश्न है, 500 रुपये के नए नोट के पीछे किसकी आकृति बनी हुई है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, लाल किला, रेड फोर्ट। 500 रुपये के नए नोट के पीछे हमारा भारत का लाल किला यानी कि रेड फोर्ट का चित्र दिया गया है। अगला प्रश्न है, 200 रुपये के नए नोट के पीछे की ओर किसकी तस्वीर छपी हुई है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, सांची स्तूप। 200 रुपये के नोट के पीछे सांची स्तूप का फिगर दिया हुआ है। अगला प्रश्न है, 100 रुपये के नए नोट के पीछे की तरफ किसकी आकृति छपी हुई है? राइट आंसर है ऑप्शन सी, रानी की वाव। रानी की वाव का तस्वीर 100 रुपये के नए नोट के पीछे में उनकी तस्वीर दी हुई है। अगला प्रश्न है, Who figure is printed on reverse side of the new RS fifty notes? पचास रुपए के नए नोट के पीछे की तरफ किसकी आकृति छपी हुई है? राइट आंसर है ऑप्शन सी, हम्पी के रथ। हम्पी के रथ का तस्वीर पचास रुपये के नए नोट के पीछे छपा हुआ है। अगला प्रश्न है, बीस रुपए के नए नोट के पीछे की तरफ किसकी तस्वीर छपी हुई है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, एलोरा की गुफाएं। एलोरा के कैप्स की फोटो बीस रुपए के नए नोट के पीछे दिया हुआ है। अगला प्रश्न है, दस रुपए के नए नोट पर पीछे की तरफ किसकी तस्वीर छपी हुई है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, कोणार्क का सूर्य मंदिर। कोणार्क का सन टेम्पल दस रुपए के नए नोट के पीछे तस्वीर दी गई है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा बैंक भारत का केंद्रीय बैंक है? Which of the following bank is the central bank of India? Right answer है option D, Reserve Bank of India. Reserve Bank of India Bharat का केंद्रीय बैंक है। अगला प्रश्न है, वुल एंड बियर शब्दावली का शब्द किससे संबंधित है? राइट आंसर है option C, stock market. Bull and bear का संबंध स्टॉक मार्केट से है। बुल शेयर को अपग्रेड यानी कि ऊपर जाते हुए दिखाता है और बियर शेयर को डाउन यानी नीचे की ओर जाते हुए दिखाता है।
अगला प्रश्न है, किस वर्ष नाबार्ड की स्थापना हुई थी? राइट आंसर है ऑप्शन सी 1982। 1982 में नाबार्ड को एस्टेब्लिश्ड किया गया था। अगला प्रश्न है, When was the nationalization of banks in India for the first time? Bharat में पहली बार बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? राइट आंसर है ऑप्शन सी 1969। 1969 में बैंकों का राष्ट्रीयकरण पहली बार किया गया था। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, साथ में शेयर करना न भूलिए और सबसे ज़रूरी बात, सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। चलिए धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।